नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pabbly Hindi में। और आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है कि कैसे हम IT and telecom services की IndiaMART लीड्स को ऐड कर सकते हैं Salesforce में, वो भी ऑटोमेटिकली। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए दोस्तों कि मेरा IT and telecom services का एक बिजनेस है और अपने इसी बिजनेस को प्रमोट करने के लिए मैंने इस्तेमाल किया है IndiaMART का, जो कि भारत का सबसे बड़ा ऑनलाइन मार्केट प्लेस है। अब जब भी मुझे IndiaMART से कोई भी नई लीड रिसीव होती है मेरी सर्विसेज के लिए, तो ऑटोमेटिकली सेम लीड को मैं ऐड करना चाहता हूं Salesforce CRM पे, ताकि सेम लीड से मैं जल्द से जल्द कनेक्ट कर पाऊं और अपनी लीड्स को ट्रैक कर पाऊं और ऑर्गेनाइज रख पाऊं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों कि ये पूरी प्रोसेस मैं नहीं, आप भी ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से IndiaMART को Salesforce CRM से कनेक्ट करके। अब क्या होगा, जैसे ही आपको IndiaMART से कोई भी नई लीड रिसीव होगी आपके बिजनेस के लिए, तो ऑटोमेटिकली वो same lead as a contact जाके क्रिएट हो जाएगी Salesforce CRM पे। तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरे automation को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे। तो चलिए दोस्तों, बनाते हैं कैसा automation IndiaMART और Salesforce के बीच में कि जैसे IndiaMART पे कोई नई लीड आपको रिसीव होगी आपके IT and telecom services business के लिए, तो ऑटोमेटिकली वो same lead as a contact जाके क्रिएट हो जाएगी Salesforce CRM पे। और ये पूरी प्रोसेस हम कंप्लीटली ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से Salesforce और IndiaMART को एक दूसरे से कनेक्ट करके। तो चलते हैं हम न्यू टैब पे। आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। सिंपली आपको गूगल पे टाइप करना है pabbly डॉट कॉम और आप आ जाएंगे Pabbly के लैंडिंग पेज पे। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे से कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए आप साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे हंड्रेड फ्री टास्क ऐसे automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली आपको क्लिक करना है साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की छह मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते अब आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद आपको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे, और एक नया वर्कफ्लो आपको यहाँ पे सेटअप करना है। जैसे आप क्रिएट वर्कफ्लो के बटन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसको नाम देता हूं add IndiaMART lead manager leads for IT and telecom services to Salesforce. आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया वर्कफ्लो बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे ही आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन।
बेसिकली जो पूरा automation आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनके डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कह देता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए सबसे पहले आपको जानना होगा कि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब आज हम क्या करना चाहते हैं। तो देखिए, आज का मेरा बड़ा सिंपल सा ऑब्जेक्टिव है। जैसे मुझे IndiaMART से कोई भी नई लीड रिसीव होती है मेरे IT and telecom services के लिए, तो ऑटोमेटिकली वो सेम लीड को मैं ऐड करना चाहता हूँ Salesforce CRM पे, ताकि सेम लीड से मैं जल्द से जल्द कनेक्ट कर पाऊँ और अपनी लीड्स को ऑर्गेनाइज और track कर पाऊँ। अब इसमें जो मेरी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी दोस्तों वो होगी IndiaMART, क्योंकि जब तक IndiaMART पे कोई नई लीड हमको नहीं मिलेगी तब तक हमारा automation काम ही नहीं करेगा। तो ट्रिगर एप्लीकेशन हमारी वो एप्लीकेशन होती है जहां से हमारा वर्कफ्लो काम करना चालू करता है। तो देखिए, जो मेरी ट्रिगर एप्लीकेशन है उसका नाम है IndiaMART, इसको मैंने यहाँ पे कर लिया है चूज, और ट्रिगर इवेंट मेरा होगा न्यू लीड्स। जैसे IndiaMART पे कोई नई लीड आएगी इंस्टेंटली हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा और एक्शन एप्लीकेशन हमारी होने वाली है Salesforce CRM। तो यहाँ से मैं चूज करूंगा अपनी एक्शन एप्लीकेशन Salesforce CRM और एक्शन इवेंट हमारा होगा क्रिएट रिकॉर्ड। इसका मतलब जैसे ही IndiaMART पे नई लीड आएगी Salesforce पे ऑटोमेटिकली एक नया रिकॉर्ड क्रिएट हो जाएगा, मतलब एक नया कॉन्टेक्ट क्रिएट हो जाएगा। अब देखिए, Salesforce और IndiaMART दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं Pabbly Connect का। तो सबसे पहले IndiaMART को हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से, और IndiaMART को Pabbly Connect से कनेक्ट करने के लिए हमको यहाँ पे दिया गया है वेबहुक यूआरएल। वेबहुक यूआरएल का काम होता है दो एप्लीकेशंस को एक दूसरे से कनेक्ट करना, ये एज अ ब्रिज की तरह एक्ट करता है। तो जब भी आपको IndiaMART पे कोई नई लीड मिलेगी तो वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ पे कैप्चर करेगा इस वेबहुक यूआरएल की मदद से। तो ये जो वेबहुक यूआरएल है आपको कॉपी करना है, इसके बाद आपको फॉलो करने हैं ये सारे इंस्ट्रक्शंस जो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ। ये वेबहुक यूआरएल कॉपी करने के बाद आपको जाना है अपने IndiaMART के अकाउंट पे, और IndiaMART के अकाउंट पे आने के बाद लेफ्ट हैंड साइड पे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिएगा लीड मैनेजर का। क्लिक करना आपको लीड मैनेजर पे, इसके बाद आपको जाना है मेन्यू के ऑप्शन पे, और फिर आपको जाना है इंपोर्ट स्लैश एक्सपोर्ट लीड्स पे, और क्लिक करना आपको पुश एपीआई की बटन पे। पुश एपीआई की बटन पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको लीड का यहाँ पे सोर्स सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको CRM प्लेटफॉर्म को एक नेम प्रोवाइड करना है। तो देखिए, मान लीजिए मेरे प्लेटफॉर्म का नेम है Pabbly Connect, आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कोई भी नेम यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद Pabbly Connect पे जो वेबहुक यूआरएल हमको मिला था वो सेम वेबहुक यूआरएल कॉपी करके आपको यहाँ पे करना है पेस्ट। इसके बाद जैसे आप सेव डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमसे ये ऑप्शन पूछेगा कि क्यों आप वेबहुक यूआरएल सेटअप करना चाहते हैं अपने IndiaMART के अकाउंट पे। तो कई सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे, इनमें से एक ऑप्शन मैंने यहाँ पे चूज कर लिया है। अब मैं क्लिक करूंगा जनरेट ओटीपी की बटन पे, तो एक 4 डिजिट का ओटीपी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है, तभी ये वेबहुक यूआरएल सेटअप हो पाएगा आपके IndiaMART के अकाउंट पे।
और देखिए ओटीपी मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया। अब मैं क्लिक करूंगा सबमिट की बटन पे, तो देखिए सक्सेसफुली जो वेबहुक यूआरएल है वो मैंने सेटअप कर दिया अपने IndiaMART के अकाउंट पे। अब चलते हैं हम Pabbly Connect पे और देखिए Pabbly Connect यहाँ पे वेबहुक रिस्पॉन्स का वेट कर रहा है, आप देख सकते हैं। और नोट पे हमको बोला कि अब हमको लॉगिन करना है उस एप्लीकेशन में और एक टेस्ट सबमिशन करके चेक करना है कि क्या लीड की डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ पे कैप्चर कर पा रहा है नहीं। और टेस्ट सबमिशन हमको इसलिए करना है क्योंकि मैंने रियल वर्ल्ड में IndiaMART का इस्तेमाल नहीं किया है, पर जब आप रियल वर्ल्ड में IndiaMART का इस्तेमाल करेंगे तो ऑटोमेटिकली नई लीड की डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ पे कैप्चर कर लेगा, आपको कोई भी टेस्ट सबमिशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए टेस्ट सबमिशन करने के लिए हम वापस जाएंगे हमारे IndiaMART के अकाउंट पे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा test your webhook listener URL का। क्लिक करना आपको test your webhook listener URL पे और यहीं से हम एक टेस्ट रीड करेंगे जनरेट। तो देखिए ये हमारा वेबहुक यूआरएल, इसको मैंने यहाँ पे सेटअप करके रखा है और ये कुछ डिटेल्स यहाँ पे ऑलरेडी फील्ड है। मान लीजिए हमारे कस्टमर की डिटेल्स हमको यहाँ पे रिसीव हुई है, नेम है कस्टमर का प्रभात, ये उनकी सिटी, ये उनका सब्जेक्ट। देखिए पूरा डेटा यहाँ पे हमको रिसीव हुआ है। अब जैसे ही मैं टेस्ट के बटन पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे ये डिटेल्स ऑटोमेटिकली फॉरवर्ड हो जाएंगी इस पर्टिकुलर एड्रेस पे और Pabbly Connect ने अगर ये डेटा अपने पास कैप्चर कर लिया, इसका मतलब जो वेबहुक यूआरएल है वो बिल्कुल सही से काम कर रहा है। तो चलते हम Pabbly Connect पे और देखिए आपके सामने यहाँ पे हमको वेबहुक रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। स्टेटस हमको दिखा रहा है सक्सेस, ये हमारे लीड का सब्जेक्ट, ये स्टेट उत्तर प्रदेश, ये लीड का पिन कोड, ये है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर, सेंडर नेम है प्रभात, ये उनका ऑल्टरनेट मोबाइल नंबर। आप देख सकते हैं पूरी डिटेल्स Pabbly Connect ने अपने पास यहाँ पे कैप्चर कर ली है। तो जब आपको भी रियल वर्ल्ड में IndiaMART से कोई भी नई लीड रिसीव होगी तो उसका डेटा कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो बिल्कुल सही से काम कर रहा है। हमने IndiaMART को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्टेप की तरफ और सेम लीड को अब हमको ऐड करना है Salesforce CRM पे। तो जो हमारे Salesforce का अकाउंट है वो अब मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। जाना आपको ऐड न्यू कनेक्शन पे, क्लिक करना आपको कनेक्ट विद Salesforce पे और इसके बाद आपको यहाँ पे ऑथराइजेशन प्रोवाइड करनी। तो जैसे आप अलाउ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो Salesforce का अकाउंट आप देख सकते हैं वो यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। इसके बाद हमको क्या करना है, हमको Salesforce ऑब्जेक्ट यहाँ पे चूज करना है कि आज हम Salesforce में क्या करना चाहते हैं। तो देखिए Salesforce में मैं नया कॉन्टैक्ट क्रिएट करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं सर्च करूंगा कॉन्टैक्ट, क्योंकि मुझे Salesforce में नया कॉन्टैक्ट क्रिएट करना है। तो देखिए जैसे मैंने कॉन्टैक्ट पे क्लिक किया है, इसके बाद हमारे सामने कुछ फील्ड्स आएंगी। जैसे उन फील्ड्स को यहाँ पे मैं फिल करूंगा तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली Salesforce में एक नया कॉन्टैक्ट यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। अब देखिए वन बाय वन करके ये सारी डिटेल्स यहाँ पे मैं करूंगा फिल, और इनको फिल करने के लिए मैं यहाँ पे इस्तेमाल करूंगा मैपिंग का। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिल चुका है हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब IndiaMART से, उसी रिस्पॉन्स का यूज मैं यहाँ पे कर लूंगा, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस स्टेप को हम कहते हैं मैपिंग। तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है, जैसे आप इस फील्ड पे क्लिक करेंगे तो IndiaMART जो कि आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन थी आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था आपके ट्रिगर एप्लीकेशन से वो पूरा आपको यहाँ पे दिखने लग जाएगा। तो सबसे पहले मुझे ऐड करना अपनी लीड का नेम। तो देखिए ये था मेरी लीड का नेम प्रभात, इसको मैंने यहाँ पे मैप कर दिया कुछ इस तरीके से।
इसी तरीके से जो लीड का फर्स्ट नेम है वो भी मैंने यहाँ पे मैप कर दिया। और इसके बाद अगर आपको स्ट्रीट एड्रेस, सिटी और ये सारी डिटेल्स ऐड करनी है तो आप इनको भी ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं एड्रेस ऐड करूंगा मेरी लीड का। तो देखिए ये था मेरी लीड का एड्रेस। इसके बाद आती उनकी सिटी, तो सिटी थी उनकी नोएडा। इसके बाद आता है लीड की स्टेट, तो स्टेट की डिटेल्स भी अगर आपके पास हैं तो उसको भी आप यहाँ पे मैप कर सकते हैं, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। इसके बाद पोस्टल कोड, तो देखिए पोस्टल कोड को भी यहाँ पे मैं कर दूंगा मैप। तो देखिए जैसे मैं पिन कोड सर्च करूंगा तो पिन कोड भी हमको यहाँ पे मिल चुका है। इसके बाद कंट्री, लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड, अगर आप ये सब फिल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इसके बाद आता है उनका फ़ोन नंबर, तो जो बिजनेस फ़ोन नंबर है उसको भी हम यहाँ पे मैप कर देंगे। इसके बाद आता है उनका मोबाइल नंबर, तो मोबाइल नंबर को भी हम यहाँ पे कर देंगे मैप। तो देखिए ये था लीड का मोबाइल नंबर। इसके बाद आती है लीड की मेल आईडी, तो इसी तरीके से जो लीड की मेल आईडी है वो भी हम यहाँ पे मैप करेंगे। अब जो बाकी की फील्ड्स हैं वो मैंडेटरी नहीं है, इसलिए मैं उनको छोड़ रहा हूँ ब्लैंक। लेकिन आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि मैपिंग का मतलब क्या होता है और इसका इस्तेमाल मैंने यहाँ पे क्यों किया। ये जो डेटा है इसको मैं कुछ इस तरीके से भी टाइप कर सकता था, मैं इसको मैनुअली भी इस तरीके से एंटर कर सकता था, पर ऐसा मैंने क्यों नहीं किया। तो देखिए जो भी डेटा मैप करते हैं वो डेटा ऑटोमेटिकली नए डेटा से चेंज हो जाता है जब भी नेक्स्ट टाइम हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा। इसका मतलब जब भी आपको IndiaMART पे नेक्स्ट टाइम कोई भी नई लीड रिसीव होगी तो ऑटोमेटिकली वो जो नई लीड आपको मिली है वो यहाँ पे आके अपडेट हो जाएगी, अपने आप आपका वर्कफ्लो ट्रिगर होगा और Salesforce CRM पे एक नया कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाएगा। और जो डेटा आपने टाइप करा मैनुअली ये डेटा रहेगा हमेशा स्टैटिक या परमानेंट, ये कभी चेंज नहीं होगा। इसलिए मैपिंग करना होती ज़रूरी प्रोसेस। अब देखिए जैसे मैं save and send test request की बटन पे क्लिक करूंगा, आप देखेंगे Salesforce CRM पे ऑटोमेटिकली यहाँ पे एक नया कॉन्टैक्ट हो जाएगा क्रिएट। और देखिए हमको यहाँ पे एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है, इसका मतलब एक नया कॉन्टैक्ट क्रिएट हो चुका है Salesforce CRM पे। तो चलते हैं हम Salesforce के अकाउंट पे, क्लिक करते हैं हम कॉन्टैक्ट्स पे और आप देख सकते हैं प्रभात के नाम से एक नया कॉन्टैक्ट यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। ये उनका नेम, ये उनका contact number, mobile number, email address और उनका जो एड्रेस है, पूरी डिटेल्स यहाँ पे आके ऐड हो चुकी है Salesforce CRM पे। इसका मतलब जो automation हमने बनाया है Pabbly Connect पे वो बिल्कुल सही से काम कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने पूरा automation बना दिया है जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। जैसे आपको IndiaMART से कोई भी नई लीड रिसीव होगी आपके IT and telecom services business के लिए, ऑटोमेटिकली वो same lead as a contact जाके क्रिएट हो जाएगी Salesforce CRM पे। तो अगर आप भी इस अमेजिंग वर्कफ्लो का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, जहाँ आप इसे बड़ी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। ऐसे और वीडियो देखने के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे चैनल को Pabbly Hindi को। So thank you for watching this video.
सिर्फ यही नहीं दोस्तों, आप और भी एप्लीकेशंस को कनेक्ट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से और अपना मनपसंद इंटीग्रेशन बना सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेरीज है, कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर, आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you for watching this video.